हाई लो एवरिवन हाव आर यूटूब कैनल इंगलिश टुड़े वाई राजे सर गाईज आज की वीडियो में भी आपके शामने एक पैसेज दिख रहा है इस पैसेज को हम रीड आउट करेंगे प्रॉपरली रीड आउट करेंगे और फिर इसके नीचे दिये हुए क्वेस्टन को सॉल्व करने का प्रियास करेंगे आंसर देने का प्रियास करेंगे तो गोड से देखें और शमझने का प्रियास करें रामलाल हैड शेवन चिल्डरेन थी शंस एंड फो डाटर्स द्यान से देखें रामलाल के पास साथ बच्चे थें हैड का प्रयोक किया गया है पास होने, अधिकार में होने के अर्थ में पास टेंस है रामलाल के पास साथ बच्चे थें तीन बेटे और चार बेटियां ओके हाव मेनी चिल्डेन हैड रामलाल तेहां पर बोलेंगे रामलाल के पास साथ बच्चे थे clear तो यह यहाँ पर पहला sentence है अभी complete नहीं हुआ है देखी कॉमा लगाया है sentence यहाँ पर complete हो जाएगा आगे देखिए and the youngest of them धेन दें इस शूपर लेटिव डिग्री है आप भी जानते हैं younger youngest तो यह शूपर लेटिव डिग्री का adjective है इसलिए यहाँ पर the को दी पढ़ा जाएगा ठीक यहाँ पर आप इसको दी पढ़ना and the youngest of them यहाँ दें मतलब three sons and four daughters और उन में से यहाँ तीनों बेटों और चारों बेटियों में से सबसे छोटी बहोली थी ओके जो लड़की सबसे छोटी थी यहीं शात्वे नंबर पे उसको बहोली कहते थे उसका नाम बहोली था clear अब आगे देखिए एक चीज मैंने यहाँ पर बोला में से देख रहे हैं off जब कहीं पर ठीक है one of them two of them three of them all of you ऐसे अगर कहीं पर प्रियोग हो यहाँ noun हो या pronoun लगभक हमेशा ही plural होता है और यहाँ पर one two three four या कोई भी adjective आ सकता है तो समझे इसका हिंदी अर्थ में से होता है off का मतलब काके की है वैसे preposition के रूप में लेकिन यहाँ पर में से कार्थ दे रहा है और यह जो दह है superlative degree की पहले अगर प्रियोग किया जाता है तो इसको दी पढ़ते हैं इसको आप समझ जाईएगा फिर से देख लीजिए रामलाल के पास साथ बच्चे थे या रामलाल के साथ बच्चे थे तीन बेटे और चार बेटिया उनमें से सबसे छोटी भोली थी clear सबसे छोटी कौन थी भोली it was a prosperous farmers household it, it मतलब यह was means था a prosperous means एक शंपन a farmers means किशान का household मतलब ग्रिहस्ती ध्यान दे यह एक शंपन किशान की ग्रिहस्ती थी देंदीजेगा वाजमिन था थे थी होता है तो यह चुकि singular है इसलिए यहां पर थी बोलेंगी ग्रिहस्ती की बात आ रही है वसे house means होता है घर लेकिन household में सघरेलू ग्रिहस्ती यह एक शंपन किशान की ग्रिहस्ती थी तो इस प्रकार से यहां पर रामलाल का घर चल रहा था यहीं कहने का मतलब खाने पीने की कोई कमी नहीं थी सब कुछ अच्छा ही था कितना बढ़िया लिखा है यह भी past tense में है कोई action नहीं हो रहा है state बताया जा रहा है state मतलब अवस्ता condition बताया जा रहा है कि जो उनका घर द्वार था यह उनका जो भी काम था अच्छा था कुल मिला जुला के prosperity वहाँ पे थी और जो prosperous former की रूप में जाने जाते थे राम बाल जी and there was plenty to eat and drink and there was और खाने पीने के लिए खूब था ध्यान दे plenty का मतलब होता है परयात या खूब to eat means खाने के लिए and drink means पीने के लिए और खाने पीने के लिए खूब था कहने का मतलब किसी चीज की कमी नहीं थी घर में सब कुछ था घर भरा पड़ा था यहीं किसी प्रकार का कोई अभाव नहीं था and there was plenty to eat and drink there means वहाँ भी भोता है यहाँ पर यह introduction रक्षरी देर के रूप में यूज किया गया है इसका यहाँ हिंदी नहीं भी बोल सकते हो तो इसका बोलोगे खाने और पीने के लिए पर्याप्त था खूब था यहीं जो भी खादे पदार था पिये पदार थे वहाँ पर्याप्त थे खाने पीने के समाने सी बात के लिए करते हैं ना खाने पिने के लिए खूब है किसी चीज़ की भगवान ने कोई कमी नहीं दिये तो ऐसे बोलते हैं तो वहाँ पर इस संटेंस को आप बोल सकते हो आल दे चिल्रेन एकसेट भोली वर हैल्दी एंड स्ट्रोंग के रहा है कि एकसेट में सिवा या छोड़कर या अलावा भोली को छोड़कर सारे बच्चे श्वस्ट और हस्ट पुष्ट थें स्ट्रोंग में स्टाकतवर बलवान हस्ट पुष्ट अहल्दी मतलब स्वस्ट शारे बच्चे या भोली को छोड़कर पहले बोलेंगे भोली को छोड़कर शारे बच्चे या सभी बच्चे श्वस्ट और हस्ट पुष्ट थें कहने का मतलब سाथ बच्चों में से यह तीन लड़के थे और चार लड़कियां उन में से छै लोग यह तीन लड़कियां और तीन लड़के काफी अच्छे थे मतलब हश्ट पुष्ट थें स्वश्ट भी थें लेकिन जो साथवे नमबर की सबसे चोटी लड़की थी जिसका नाम भूली था वह ऐसी नहीं थी अर्थात वह अस्वस्त भी थी और वह उसका जो सारेलिक चीक है स्ट्रेंद थी वह भी कम थी आगे देखिए बता रहा है दसंस हैड बिन सेंट तो दे सीटी तो इस्टेडी इन स्कूल्स एंड लेटर इन कॉलेज़ेज बच्चों को स्कूल और महाविद्यालेव में पढ़ाई करने के लिए शहर को भेज दिया गया था देखें बच्चों को स्कूल और बाद में महाविद्यालेव में पढ़ाई करने के लिए शहर भेज दिया गया था अर्थात यह पैसी वाइस का संटेंस है ध्यान दें दस्वंस हैड बिन सेंट बच्चों को भेज दिया गया था यह लड़कों को भेज दिया गया था यह पैसी वाइस का संटेंस है भेजा जा चुका था भी बोल सकते हैं कहां? तो दे सीटी में सहर तो इस्टडी अध्यन करने के लिए इन स्कूलों में एंड लेटर इन कॉलेज़ और महाविद्यालेव में ध्यान दें लेटर का प्रियोग टाइम बताने के लिए यहां पर किया गया है अगर ही होता लेटर टाइम बतारा जिसका मतलब होता है बाद में तो लड़कों को स्कूलों और बाद में कालेज़ों में अध्यन करने के लिए शहर भेजा जा चुका था या भेट दिया गया था clear of the daughters ध्यान दें of the daughters पुत्रियों में से of the daughters में पुत्रियों में से राधा the eldest देखो फीर आ गया यहां पर superlative राधा यहां पर eldest मतलब होता सबसे बड़ी और youngest में सोता सबसे छोटी ठीक लड़कियों में से शबसे बड़ी लड़की राधा had already been married की राधा की पहले ही साधी हो चुकी थी अर्थात साधी कर दी जा चुकी थी पैसी वाइस में यह भी है फिर से देख लें लड़कियों में से पहले इसको बोलेंगे सबसे बड़ी लड़की राधा की साधी पहले ही की जा चुकी थी already means पहले ही past tense है यहाँ पर और यह भी पैसी वाइस में है married third form लगाया head मीं लगा हुआ है clear तो लड़कियों में से शबसे बड़ी लड़की राधा की साधी पहले ही کی जा चुकी थी या हो चुकी थी दूसरी बेटी मंगला की साधी भी तैं हो चुकी थी देख रहे हैं न यहां पर स्टॉपिया एस लगा है मतलब इसका काके की होता है दूसरे बेटी ठीक है मंगला की साधी भी तैंग की जा चुकी थी या तैंग हो चुकी थी and when that was done और जब ऐसा हो जाता अर्थात जब मंगला की साधी हो जाती रामलाल would think of the third चमपा तब रामलाल तीसरी लड़की चमपा के बारे में सोचता देंदे या of मतलब के बारे में about के अर्थ में यूज़ होता है के बीसे में think मतलब सोचना third मिस्ती सरी and when that was done और जब यह हो जाती मतलब जब साधी हो जाती देंदी जी गाई से इसको ऐसे बोलेंगे जब यह कर दिया जाता मतलब क्या जब विवाह कर दिया जाता या जब साधी का काम कर दिया जाता इसलिए इसको यहाँ पर यूज़ किया गया and when that was done और जब यह हो जाती या जब यह कर दिया जाता रामलाल उर्थिंग of the third चमपा तो रामलाल तीसरी लड़की चमपा के बारे में शोचते ठीक इसका आर्थ यह है सोचेंगे नहीं सोचते next है they were good looking healthy girls अब ध्यान दें दे का प्रियोग किसके लिए किया गया है पहला राधा के लिए, दूसरा मंगला के लिए, तीसरा चमपा के लिए यह तीन लड़कीओं के लिए दे का प्रियोग किया गया है यहां पे यह third person का pronouns होता है और बहुचन होता है तो इसलिए यहाँ पर यह तीनों के लिए आया भी इसमें भोली को छोड़ दिया गया ध्यान देंगे दे वर गुड़ लुकिंग वे अच्छी दिखने वाली और श्वस्त बाली कायं थी कौन कौन ऐसे बलेंगे राधा मंगला और चंपा वर गुड़ लुकिंग एंड हेल्डी गल्स क्लियर इसको ए समझेगा यह राधा मंगला और चंपा तीनों लड़कियां सुन्दर थी और हस्ट पुष्ट थी श्वस्त लड़कियां थी क्लियर ना and it was not difficult to find bridegrooms for them or it was not difficult कथिन काम नहीं था to find means पाने के लिए bridegroom means दूल्हा और वर बोलेंगे for them means उनके लिए किनके लिए it was not difficult to find bridegrooms for राधा मंगला और चंपा तो अब घहन दिजेगा यह जो राधा मैं बोल रहा हूँ बार बार इसको इसमें जोड रहा हूँ तो राधा को चाहोगे तो आप खाली इसके लिए कर सकते हो कि वह सुन्दर दिखने वाजी लड़की थी स्वच्ती चुकि राधा की साधी पहले भी हो चुकी थी तो आप ब्राइड गुरूम किसको चाहिए भी ब्राइड गुरूम से तो देखा परियोग तीनों के लिए हो सकता है ठीक है अगर इसको आप छोड़ेंगे क्योंकी इसकी साधी हो चुकी थी चुकि इनकी हस्ट पुष सारे ठीक है न ताकत सारे की स्ट्रेंथ और सुन्दर्ता को बताया रहा इसलिए दे का प्रयोक तीनों के लिए हो सकता है लेकिन यह देम जो है ब्राइड गुम्स की जब बात आ रही है वर चाहिए तो वर किसको किसको चाहिए मंगला और चंपा को क्योंकि राधा है अल्रेडी बीन मैरीट राधा पहले सी साधी राधा की हो चुकी है तो यहाँ पर देखिए एड वस नोट डैफकल टू फाइंड ब्राइड गुम्स फार मंगला और चंपा और कराय कि मंगला और चंपा के लिए वर ढूंढना कथें काम नहीं था ध्यान से देख लें बट रामलाल वाज वरीड अबाउट भोली देखे आगे ने बात लेकिन रामलाल भोली के बारे में चिंतित थें ठीक है ना लेकिन रामलाल भोली के बारे में चिंतित थें दो लोग की कोई दिक्कत नहीं है इनकी हो गई है सबसे बड़ी की, दूसरे नमर की फिक्स हो गई है, तीसरे नमर की भी होगी, अगर इसकी साधी हो जाएगी मंगला की तो, इनकी कोई दोनों की दिक्कत नहीं थी, क्योंकि है सुन्दर भी थी, और हस्ट पुष्ट थी, हेल्दी थी, लेकिन दिक्कत किसकी थ भोली की इसलिए रामलाल दिन प्रति दिन चिंता करते रहते थे यह हो गया she had neither good looks nor intelligence, see मतलब भोली भोली had neither good looks nor intelligence, भोली के पास न तो अच्छा रूप था रंग रूप और नहीं बुद्धिमानी भोली के पास न तो अच्छा रंग रूप था और नहीं बुद्धिमानी काने का मतलब यह हो गया भोली was neither good looking nor intelligent, ऐसे भी आप बोल सकते हैं भोली was neither good looking nor intelligent, यहाँ पर adjective बनाना पड़ेगा यहीं भोली न तो रंग रूप में सुंदर थी, अच्छी थी और नहीं बुद्धिमान थी काने का मतलब वह भोली थी, नाम ही इसी लिए उसका पड़ा है भोली, जिसका मतलब होता है innocent, ओके, तो यह आपका जियो sentence देख रहे हैं, सब simple sentence में अकसर देख रहे हैं आप assertive sentence का है, past tense में सब लिखा गया है, ध्यान से पढ़ेंगे, सारे जो है प्रशनों का उत्तर इशी में मिल जाएगा यहां question दिया हुआ है, question को देख लेते हैं, how were the other girls of Ramlal, Ramlal की अन्य लड़कियां कैसी थी तो देखिए आपके पैसेज में ही लिखा है, देखिए यहां पर लिखा हुआ है, they were good looking healthy girls तो यहां पर लिखेंगे, आप जब लिखोगे तो ऐसे लिखोगे, the other girls of Ramlal were good looking and healthy ऐसे, girls हटा देना क्योंकि girls यहां पर आ चुका है, the other girls of Ramlal were good looking and healthy फूलिश टाप, यह इसका answer हो गया, और यह two marks का है, clear, अब second day, why was Ramlal worried about bholi Ramlal भोली के बारे में चिंती क्यों थें, तो यहां पर देखिए, but मत लगाना, तो यहां लिखेंगे, Ramlal was worried about bholi because, यहां पर because जोड़ेंगे, because she had neither good looks nor intelligence, यह हो गया, अब सबसे, अगर इसको और जोड़ना चाहते हो, Ramlal was worried about bholi because of her, यहां पर जोड़ेंगे, अलग तरे किसमें बता रहा हूँ, because of her bad looks and innocence, फिर से देखें, Ramlal was worried about bholi because of her bad looks and innocence, Ramlal उसके, ठीक है, उसके मतलब bholi के, चुकि bholi आ गया, उसके बुरे रंगरूप, यहनि भद्दे रंगरूप और भोलेपन पर, भोलेपन के कारणड चिन्ति थे, जोड़ना चाहते हैं, and the main concern of Ramlal, ठीक है न, जो Ramlal का मुख्य चिन्ता थी, वह क्या थी, marriage, ठीक है कि उसकी साधी कैसे होगी, ठीक, Ramlal was worried about bholi because of her bad looks and innocence, ऐसे भी ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हैं, Ramlal was worried about bholi because she had, देखो आगे हैं, she had neither good looks nor intelligence, यह कर देंगे, तो main matter उसमें शाधी की आ रही थी, शाधी की यानि, marriage की बात आ रही थी, इसलिए Ramlal चिन्ति थे, यह तो ठीक हैं, good looks और intelligence दे दिया कि ऐसा नहीं है, तो उसके बारे इन चिन्ति थे, लेकिन चिन्ता का मुख्य कराण क्या था, वह है marriage, कि उसकी साधी कैसी होगी, Ramlal was worried about bholi because of her bad looks and innocence, ऐसे भी बोल सकते हैं, and the main concern of Ramlal was bholi's marriage, ठीक है, यह बोलेंगे, the main concern of Ramlal, यह ऐसे भी भोल सकते हैं, the main worry of Ramlal about bholi was her marriage, यहनी, Ramlal की जो मुख्य चिन्ता थी, bholi के लिए हुआ थी उसकी साधी, तब इसको sentence को इसी में जोड़तेंगे, तो इस तरह से आप अगर पैसेश पढ़ते हैं, बार-बार आपको पढ़ने की दिकत नहीं शाहनी पढ़ेगी, बस आप sentence को पढ़ते जाएं, और clear होते जाएं कि इसमें कहा क्या जा रहा है, अगर हमें इसमें देखें, तो आपको यही समझ में आया कि रामलाल के साथ बच्चे थे, जिन में से तीन बेटे थे और चार बेटियां थी, सबसे छोटी बेटी का नाम भूली था, सबसे बड़ी बेटी का नाम राधा, दूसरी नमबर वाली का मंगला और तीसरी नमबर का चम्पा, रामलाल काफी धनवान बेक्ती थें, एक किशान थें, खाने पीने की कमी नहीं थी, उनका भरा पड़ा परिवार था, सारे बच्चे हस्ट पुष्ट थें, स्वस्थ थें, लेकिन भूली, दिमाग से भी कमजोर थी, वो धिमान भी नहीं थी, और कुरूप थी, चेहरा भी उसका सुन्दर नहीं था, रामलाल ले अपनी बड़ी बेटी का साधी या विवाह, ठीक है जिसका नाम राधा है, पहले ही कर चुके थें, और दूसरी बेटी मंगला की साधी भी तैंकी जा चुकी थी, उसको भी कर दिया जाएगा, जैसे उसकी साधी होगी, तीसरी बेटी चंपा के बारे में सोचेंगे, कि उसकी भी साधी कर ले रामलाल राधा कि साधी करने के बाद मंगला और चंपा के बारे में उतना चिंतित नहीं है क्यों? क्योंकि वह जानते हैं, देखे मैं थो आप प्रेजेंट में बता रहा हूँ, यहाप प्रेजेंट में थो आप सा कहानी आपके सामने लाने के लिए वह जानते हैं कि यह दोनों बालिकाएं जो हैं लड़कियां चेहरे में सुन्दर हैं और हस्ट पुस्ट भी हैं, इनको किसी भी प्रकार से वर ढोडने में कोई दिक्कत नहीं होगी, ब्राइड गुरूम्स आसानी से मिल जाएंगे और इनकी साधी बड़े धुम धाम से कर दी जाएगी, लेकिन रामलाल का जो मुख्य चिंता थी साधी को लेकर के, वह थी भूली की साधी, ठीक है भूली की साधी के बारे में जब सोचते थे, तो वह चिंती थोड़ते थे क्योंकि भूली न तो सुन्दर थी नहीं बहुती समझदार थी नहीं उसकी बुद्धी थी ठीक है, नहीं वह ताकतवर थी हस्ट पुष्ट थी, यह नहीं कुल मिलाजले के कुरूब थी, उसको उसके लिए वर जोड़ना काफी मुश्किल काम था इसलिए रामदाल काफी चिंदित रहते थे तो इस प्रकार से आप अगर पढ़ते हैं, तो यह जो फोर मार्क्स हैं आपके, वह आपको मिल जाएंगे ठीक, तो क्लास 10 के स्टुडेन के लिए काफी इंपोर्टेंट है, इसको हल करना सिखें, और बोर्ड में पूरे अंक पाएं, देट साल